मारास्ट में शीफ सेना और भारती जन्ता पार्टी के बीच जारी देंगल में अब रास्ट वादी कॉंग्रिस की एंट्री हो गई है बता दे आपको कि अनसीपी नेता प्रफुल पतेल ने हाली में कहा है कि हमें विपक्ष में बैठने के लिए जनादीश मिला है लेकिन अगर हालात बदलते हैं तो वो विचार कर सकते हैं बता दे कि हाली वे भारतियों जंदा पार्टी के विधायक दल की बैठा किस बीच एंसीपी ने बड़ा बयान दिया है। मुख्यमंत्री पत को लेकर शिफशेना और भाजपा एक दूसरी परवार कर रहे हैं। शिफशेना ने ता संजराउत ने कहा था कि अगर भाजपा गठबंदन धर्म का पालन नहीं करती है तो शिफशेना के पास अन्यविकल्प भी है। भाजपा उन्हें उस पर विचार करने के लिए मजबूर ना करे। कॉंग्रेस की ओर से लगातार कहा जा रहा है कि अगर शिफशेना हमें प्रस्ताप देती है तो वो सरकार बनाने पर विचार कर सकते हैं। वहीं अन्सीपी के चगन बुजबल ने भी शिफशेना को बिजेपी का साथ छोड़ कर उनके साथ आने को कहा था। हाला कि शिफशेना की ओर से कोई बयान नहीं आया था। महराश्ट्र चुनाव में इस बार बिजेपी और शिफशेना एक साथ चुनाव लड़े और दोनों के गठवन्दन को बहुमत भी मिला। लेकिन चुनाव नतीजों के बाद सियमपत की कुर्शी पर पेच पस गया है। वहीं एनसेपी कॉंग्रेस लगातार कह रही है कि उन्हें सरकार बनाने के लिए जनादीश नहीं मिला है। वहीं अगर सीट की बात करें तो भाजपा को 105 सीटे मिली है तो वहीं शिफशेना को 56 सीटे मिली है। कॉंग्रेस को 44 और नसीपी को 54 सीट मिली है। इधर NCP और कॉंग्रेस की ओर से शिफशेना पर डोरे डाले जा रहे हैं तो बिजेपी नेता सुधीर मुन गंटिवार ने बयान दिया है कि अगर शिफशेना भी पक्षिप पार्टियों के साथ जाने की सोचती है तो ये विपरीत बुद्धी के समान होगा। बिजेपी के नेता भी लगातार शिफशेना के साथ सरकार बनाने की बात तो कर रहे हैं लेकिन सीयम पत पर आर पार जारी है पता दे आपको किस तरह से देखा जाए तो कहीं न कहीं असा लग रहा है कि बिजेपी शिफशेना के घमसान में क्या कॉंग्रेस NCP बाजी मार अब देखना दिल से स्फोगा किसके नतीजे क्या आते हैं SPN 9 Newsroom से स्ट्रिटिक रिपोर्ट